नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। आप देख रहे हैं knowledge up to date channel. हमारे साथी अमोल नंदनवार जी पूछ रहे हैं कि TAO motor और Hitachi मोटर को कैसे पहचानें, दोनों में क्या अंतर है, जरा बताने की कृपा करें। तो मैं इन दोनों मोटर के अंतर को बताता हूं, आइए देखते हैं।
नमस्कार साथियों, तो हमारे एक साथी ने पूछा कि TAO motor और Hitachi मोटर में क्या डिफरेंस है। तो कुछ डिफरेंस मैंने अपने हिसाब से लिखे और आपको मैं शेयर करना चाहता हूं आपके बीच में कि इसमें क्या डिफरेंस है। देखिए, वैसे तो इसके अंदर बहुत सारे टेक्निकल डिफरेंस भी हैं, लेकिन जो खास खास डिफरेंस है उसकी बात हम यहाँ पे करेंगे। तो difference between TAO and Hitachi traction motor, तो ये जो loco में प्रयोग करने वाली traction motor है उसकी ही हम बात कर रहे हैं, अन्य मोटरों की नहीं, क्योंकि अन्य जगह भी टाओ या Hitachi की मोटरें काम में लाई जा सकती है, लेकिन उसकी जानकारी मुझे नहीं है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ loco में लगी TAO motor और Hitachi की बात कर रहा हूँ। तो एक एक अंतर लेते हैं। जैसे कि हमको लाइन पर देखना पड़ता है, अगर कोई पूछे, टीएलसी पूछे या कोई पूछे कि बताओ इस loco में कौन सी traction motor लगी है, तो आपको देख के बताना आना चाहिए। तो कैसे देखोगे, ये TAO सिक्स फाइव नाइन जो होती है इसको खाली टाओ बोलोगे तो भी चलेगा। तो ये षटकोण टाइप की होती है। षटकोण टाइप की कैसी, जैसे मैंने ये यहाँ पे यूँ बनाया, एक, एक दो तीन चार पाँच, इस प्रकार जो षटकोण होता है, इस षटकोण टाइप की ये मोटर होती है। और Hitachi मोटर जो होती है वो गोल होती है। ये लिखे लिखावट क्या मैंने अपने हिसाब से रफ बनाया, थोड़ा आप अपने हिसाब से सुनकर देख लेना जैसा भी हो। और गोल कैसे रहती है, जैसे इस प्रकार ये गोल है ना, इस प्रकार ये Hitachi मोटर गोल होती है। तो देखने से भी आपको मालूम पड़ जाएगा ये कौन सी टाइप की traction motor है। इसका जो मैक्सिमम करंट, लगातार करंट लेती है टाओ सिक्स पॉइंट, लगातार करंट कितना ले सकती है, आठ सौ चालीस एम्पियर, आठ सौ चालीस एम्पियर। अब ये क्या होता है कि अब ये कैसे होता है कि जैसे हम डब्ल्यू जी फाइव loco में अधिकतर लगती है तो उसमें तो सात सौ पचास एम्पियर ही लगातार करंट देते हैं। तब आप बोलेंगे साहब ये आठ सौ चालीस एम्पियर का मतलब क्या, तो उसमें ऐसा है कि अगर कोई traction motor आपने आइसोलेट कर दी तो जो ट्रैक्शन मोटरें बचती है उसको हम आठ सौ चालीस एम्पियर लगातार करंट दे सकते हैं। तो पहले सात सौ पचास एम्पियर क्यों दे रहे थे, क्योंकि उसमें ट्रांसफार्मर को भी देखना था, इसलिए सात सौ पचास एम्पियर ही दे रहे हैं। तो अब क्या होगा कि एक मोटर कम हो गई अगर, तो बाकी को आठ सौ चालीस एम्पियर हम दे सकते हैं। ट्रांसफार्मर के ऊपर कोई ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा क्योंकि कम हो गई मोटर, और ये मोटर की कैपेसिटी आठ सौ चालीस एम्पियर है। तो इस प्रकार Hitachi मोटर की जो कैपेसिटी है वो क्या, मैक्सिमम करंट कैपेसिटी नाइन हंड्रेड एम्पियर तक इसमें लगातार करंट ये ले सकती है Hitachi.
तो <clears throat> Hitachi का नंबर जो देखें तो एच एस पंद्रह दो सौ पचास है और यहाँ टाओ का देखें तो टाओ सिक्स फाइव नाइन, इससे ये जानी जाती है। <laughs> लेकिन हम लोग क्या लाइन पे खाली टाओ और Hitachi ऐसा ही बोलते हैं, इनमें भी वापस कई तरह की अब तो आने लग गई है, तो हम ऊपर ऊपर से ज़रा सीखते हैं। तीसरा जो अंतर है, इंस्पेक्शन कवर नीचे लगा होता है। टाओ मोटर का इंस्पेक्शन कवर नीचे होता है और इसका जो Hitachi का इंस्पेक्शन कवर साइड में लगा होता है। तो ये बहुत बड़ी पहचान है लाइन पर। लाइन पे क्या होता है, इतने सारे अंतर हमें याद नहीं रहते हैं, तो मोटर को देख के हम पहचान सकते हैं इसका इंस्पेक्शन कवर कहाँ है, उससे हमको आइडिया हो जाता है किस टाइप की traction motor है। तो याद नहीं रहे तो क्या करने का, टा ओ, देखो जैसे टा ओ कितने अक्षर हैं, ये दो अक्षर हैं, तो इसका इंस्पेक्शन कवर हमेशा कहाँ होगा, नीचे, नीचे में भी दो अक्षर है, ऐसे याद कर लेने का, ठीक है। और Hitachi, Hitachi में कितने अक्षर हैं, तीन अक्षर है, तो साइड, इसका इंस्पेक्शन कवर ये जैसा लिखा साइड में होता है। साइड में कैसे होता है, नीचे कैसे होता है, ये टाओ है, ये Hitachi है, ठीक है। इसका नीचे मैंने बोला यहाँ इंस्पेक्शन कवर रहता है एकदम नीचे वाले भाग में, और इसका साइड में यहाँ रहे लगा रहता है इंस्पेक्शन कवर, ठीक है। तो ये इंस्पेक्शन कवर क्यों रहता है, इंस्पेक्शन कवर खोल के इसके कार्बन ब्रश वगैरह शेड में चेक किए जाते हैं, इसके लिए ये होता है। तो कभी भी कोई इंस्पेक्शन कवर गिर जाए तो उस traction motor को आइसोलेट कर देना चाहिए, नहीं तो उसमें बहुत सारा फिर डैमेज हो जाता है। तो इंस्पेक्शन कवर से भी आप मोटर को पहचान सकते हैं। Hitachi में साइड में होता है, टाओ में नीचे होता है। नेक्स्ट अंतर क्या होता है, इसमें टाओ में एक सस्पेंशन बेयरिंग होता है जिसमें ऑयल भी भरा जाता है, और इसमें सस्पेंशन बेयरिंग नहीं रहता है, इसमें कोई इसी प्रकार का ऑयल नहीं भरा जाता Hitachi में। इसकी जो हॉर्स पावर रहती है, टाओ की जो हॉर्स पावर वो सात सौ सत्तर horse power, seven seven zero horse power की एक मोटर होती है, और इसकी जो हॉर्स पावर आठ सौ सत्तावन एच पी की एक traction motor होती है। उसको फिर से छः से कैलकुलेशन करके आप पूरे loco का हॉर्स पावर भी निकाल सकते हैं एक राउंड फिगर में। बाकी उसमें तो बहुत सारी बातें और भी होती है। छठा जो अंतर है, ये W G five, W M four और डब्ल्यू पी वन loco में पाई जाती है। कौन सी? टाओ मोटर जो है वो कम शक्तिशाली है, तो पहले से ये लग रही है डब्ल्यू जी फाइव में, अब ये डब्ल्यू जी फाइव में पाई जाती है। डब्ल्यू जी फाइव और भी एक एस प्रकार W G five H B जो होता है उसमें Hitachi मोटर होती है। तो ये नॉर्मल केस जो बेस loco की बात करेंगे तो डब्ल्यू जी फाइव loco में टाओ मोटर होती है, बाकी दूसरे डब्ल्यू जी फाइव में एच बी में Hitachi भी होती है। तो यह जो Hitachi है वो किस में रहती है, डब्ल्यू जी सेवन में, डब्ल्यू पी फोर में, W G five H B. देखो मैंने बोला एच बी, एच का मतलब Hitachi है, एच बी टाइप के ये भेल कंपनी बनाती है इसको। और डब्ल्यू सी एम थ्री जो loco उसमें भी Hitachi traction motor होती है। तो ये तो अंडरस्टूड हो गया, और अंडरस्टूड नहीं है तो आप देख के भी पहचान सकते हैं।
नेक्स्ट है, इसको टाओ को कौन बनाता है? देखो, पहले पुराने ज़माने में तो अलस्टम नाम की कंपनी जो वो बनाता था और आजकल जो है वो C A W Chittaranjan locomotive works जो है वो ही बनाता है इस मोटर को। और ये जो Hitachi जो मोटर है वो Hitachi कंपनी है वही बनाती है, उसी के इसका नाम है Hitachi मोटर और इसका मॉडल जो है एच एस पंद्रह दो सौ पचास जो है मॉडल नंबर रहता है। किलोवाट की बात करें तो ये जो TAO motor है 575 किलोवाट की होती है और Hitachi मोटर की बात करेंगे 630 किलोवाट की होती है। तो ये जो कुछ मुख्य मुख्य अंतर है उसका जिक्र हमने किया। बाकी इसमें टेक्निकल डेटा के हिसाब से बहुत सारे अंतर होते हैं और आजकल टाओची टाइप की भी मोटर आती है, तो अलग-अलग कंपनियों की बहुत सारी मोटरें आने लग गई है। तो ये इसमें मुख्य मुख्य अंतर थे, तो मैंने सोचा कि चलो इसको शेयर किया जाए, तो इसको शेयर किया है। तो इसमें और भी कोई आपको पूछना हो तो कमेंट करके बता सकते हैं और अन्य वीडियो देखने आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। एक व्यक्ति ने बोला <laughs> कि सर मेरे को प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, तो प्लेलिस्ट आप चैनल पे क्लिक करेंगे तो प्लेलिस्ट का ऑप्शन आपको अपने आप दिखेगा, उसमें सारे वीडियो आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।